Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. It's me Avantika. So आज काफ़ी टाइम बाद वीडियो मैं आज शूट कर रही हूँ क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, जिस वजह से मैं वीडियो शूट नहीं कर पा रही थी। मुझे अभी भी कोल्ड हो रहा है, लेकिन मैंने कहा कि अब तो मुझे शूट करना ही है क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया है मैंने वीडियो अपलोड नहीं किया, लेकिन अब मैं बना रही हूँ। सो, आसपास की वॉल्यूम को इग्नोर करना है क्योंकि मैं छत पे वीडियो शूट कर रही थी। और आज हम बनाएंगे Rubber band. वही आज Rubber band बनाएंगे जो हम मार्केट में लेने जाते हैं, लेकिन हमें काफ़ी महंगे मिलते हैं, तो क्यों ना हम वेस्ट मटेरियल से ही उसको अच्छे से D I Y करके घर पर ही बना सकते हैं। सो, फिर टाइम ना वेस्ट करते हुए हम अपना Rubber band बनाते हैं। चलो।
सो, हमने लिया है नेट फैब्रिक और फोर बाय ट्वेंटी इंचज़ हमने इसको मार्क किया है। मार्क करने के बाद हमने इसमें कट करना है सीज़र की हेल्प से। सो, हमने कट कर लिया है। उसके बाद तो हमें साइड से इसको वन साइड से फोल्ड करके और हमें सुई धागे की हेल्प से इसमें गैदर्स लगाने हैं। सो, हम इसमें गैदर्स लगा लेंगे जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है सेम वैसा ही। सो, हमें जितना भी हमारे फैब्रिक का लेंथ है सारे में हमें वन साइड से गैदर्स लगाने हैं और धागा थोड़ा हमें खींचता जाना है जिससे हमारे गैदर्स बनते चले जाएं। एंड आप किसी भी कलर का फैब्रिक ले सकते हैं। मैंने स्काई ब्लू कलर का लिया, आप किसी भी कलर का ले सकते हैं। सो, हम इसमें ऐसे ही धीरे धीरे गैदर्स लगा लेंगे एंड हमें एंड में इसमें एक नॉट लगानी है और धागे को कट नहीं करना है। गैदर्स को सेट करके हमने फोल्ड करके जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है सेम वैसा ही साइड से हमें दूसरे वाले साइड से हमें इसको धागे की हेल्प से फिक्स कर देना है। जॉइंट करने के बाद हमने इसमें नॉट लगा दी है। सो हमें आपको दिख रहा होगा कि हमें इसमें एक फ्लावर मिल गया जिसे हमने नॉट लगा के कट करके सेट कर लेना है। सेट करने के बाद जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है मैंने उसको कट कर लिया है और मैं ये हमने लिया है ग्लिटर सीट और मैं इस पर कुछ बना रही हूँ। सेम आप वैसा भी बना सकते हैं एंड अपनी मर्ज़ी से कुछ भी ड्रॉ करके बना सकते हैं। और मैंने कट कर लिया है। कट करने के बाद मैं ग्लू गन की हेल्प से इसको लगाऊंगी अपने फ्लावर पे। और ये मेरे पास वो बना हुआ था, आप रिबन की हेल्प से वो बना के और उस पर मैंने वन पल्स लगा दिया है और ये काफ़ी अच्छा लग रहा था। और ये मेरा Rubber band था। अगर आप Rubber band की भी वीडियो चाहते हो तो आप मुझे कमेंट में बताना, मैं रबर बैंड्स की भी वीडियो लेके आऊँगी बनाने की। और मैं आप इसको ग्लू गन की हेल्प से लगा भी सकते हैं डायरेक्ट Rubber band पे, बट मैंने इसको स्टिच इसीलिए किया है जिससे ये निकले ना।
अच्छे से फिक्स हो जाए। और मैंने इसमें नॉट लगा के इसको रेडी कर लिया है। सो, हमारा Rubber band बन के तैयार है। आप कमेंट में बताना आपको ये कैसा लगा। सो, आप फाइनल लुक देख लो ये कैसा लग रहा है। सो, अब बनाएंगे हम सेकंड Rubber band. हमने फोर बाय ट्वेंटी इंचेस पे मार्क किया है। मार्क करने के बाद हमने इसको कट कर लिया है। कट करने के बाद हम सुई धागे की हेल्प से इसमें बीच सेंटर में स्टिचिंग करेंगे। आप मशीन की हेल्प से भी स्टिचिंग कर सकते हैं, लेकिन मैंने सुई धागे की हेल्प से की है। सो, जितना हमारा फैब्रिक का लेंथ है हमें उतना हमें बीच सेंटर में ही स्टिचिंग देनी है। स्टिचिंग देने के बाद हमने जो हमारा धागा है उसको निकाल लेना है एंड जो गैदर्स हैं उसको सेट करना है, फिक्स करना है और हमें धागे को खींचना है जिससे हमारा जो फैब्रिक है वो एक साथ इकट्ठा हो जाए। और जो फैब्रिक मुड़ा हुआ है उसको निकाल लेना है। फिर हमने इसमें स्टिचिंग देनी है। स्टिचिंग देने के बाद हमने इसमें नॉट लगा देंगे और नॉट लगाने के बाद हम इसे कट कर लेंगे। एंड फिर उसके बाद जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम कट कर देंगे सीज़र की हेल्प से। सो, हमारा फ्लावर बन गया है। एंड मेरे पास ये Rubber band था, सो, मैंने इसको लगा दिया है। आप ग्लू गन की हेल्प से भी लगा सकते हैं, मैंने स्टिचिंग करके लगाया है जिससे अच्छे से लग जाए। और नॉट लगा के इसको भी कट कर लिया है हमने। एंड इसके बाद हम इसको डेकोरेट करेंगे कुछ पर्ल्स और ग्लू गन की हेल्प से। एंड आप ग्लू गन की जगह आप फैब्रिक ग्लू से भी लगा सकते हैं। मैंने ग्लू गन से लगा दिया, आप फैब्रिक ग्लू से लगा सकते हैं। एंड मैंने वाइट कलर के इसमें पर्ल्स लगा दिए। आप किसी भी कलर का फ्लावर या पर्ल्स अपनी मर्ज़ी से यूज़ कर सकते हैं। मैंने यही कलर लिया क्योंकि मुझे इसी कलर का बनाना था, इसीलिए। एंड सो आप देख सकते हैं हम घर पर ही इतने अच्छे अच्छे Rubber band बना सकते हैं डी I Y करके। तो क्यों अपने हम पैसे वेस्ट करें। और आपको पता ही होगा कि हमारे घर पे हर किसी के घर पे नेट फैब्रिक तो होता ही होता है, क्योंकि कोई स्टिचिंग करता है तो कोई होम डेकोर वगैरह करते हैं तो उसके लिए भी हम यूज़ करते रहते हैं। सो ऐसे ही हम डी I Y करके अपने घर पर ही Rubber band रेडी कर सकते हैं वेस्ट मटेरियल से। एंड सो आप इसका फाइनल लुक देखिए कैसा लग रहा है।
सो, आपको Rubber band कैसी लगी आप कमेंट में बताना एंड ढेर सारे कमेंट करना प्यारे प्यारे। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। So thank you so much watching my video. So मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.